तो गाइस यह जो आप बाइक देख रहे हो यह है KTM की RC200 और गाड़ी जो है धाई लाग के प्राइस में सबसे बैस्ट बाइक हो जाती है सबसे जादा पावरफुल बाइक हो जाती है प्राइसिंग भी ठीक है आपको फीचर्स भी काफी अच्छे मिलते हैं और गाड़ी की जो की है वह है अपने हाथ में वेट की मिल रहे है दो की मिल रहे है जिसके KTM लिखा है दोनों साइड में 3D में जो की मेंशन कार भी रखा है तो जल्दी से एक मिनट लूंगा आपका फटाफट से इसका वाकराउंड कर देता है छोटा सा काड़ी के अगनेशन जैसी ओन कर आप यहां पर आपको मिल जाते हैं ब्लिंकर्स, यहां पर आपको इंडिकेटर्स, यहां पर आपको DRLs मिलते हैं जिसकी विजबिलिटी इस ब्राइट है और यहां पर फॉगी टाइप का आपको ग्लास देखने को मिल जाता है LED में headlamp setup रहने वाला है low beam high beam सब LED में ही मिलता है UHZ fork upside down वाले suspension फ्रेंट में मिल रहे है 320 mm की display मिलती है फ्रेंट में और 230 mm की मिलती है आपको rear में आगे मिल रहा है 110 section का टायर पीछे मिल रहा है 150 section का टायर 13.7 लिटर के आपको fuel tank capacity मिल जाती है गाड़ी के अंदर आपको mileage जो है वो मिलती है 35 kmpl की तो 35 km per liter के आपको ये गाड़ी आराम से average दे देगी तो मोटा मोटा तो ये मैंने बता दिया बाकि इसका full detail review मेरे चैनल पर डला हुआ है तो अभी मैं बताने बाला हूँ इस काड़ी की EMI की detail के इस bike को आप 2024 में purchase करते हो तो परमंद के आपकी EMI के आने वाली है कितनी down payment करके आप ये bike ले सकते हो कौन-कौन से documents आपको ले जाने पढ़ेंगे शोरोम के अंदर या शोरोम से कौन-कौन से paper आपको दिये जाएंगे पुस्तारी जानकरी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी बस वीडियो का अंधक ज़रूर देखना तो सबसे पहले बात करते हैं तो जब इस bike को लेने के लिए आप जाओगे शोरोम के अंदर तो वहां से मिलेगी आपको फाइवेर इंजन वारंटी पांस साल का insurance कुछ सर्विस आपको फ्री दे जाएगी जिसमें आपकी लेवर चार्ज नहीं लगेगी ओईल का पैसा आपको पे करना पड़ेगा जाएंगे अब बात करते हैं इसके on-road price की तो गाड़ी का on-road price है वो है 257,000 रुपे जो की डेली अपर देली NCR का रहने वाला है अब बात करते हैं down payment की तो maximum आप 50,000 की down payment करके इस bike को आराम से ले सकते हो civil score रहेगा 750 प्लस तो 40-45,000 की down payment पर भी आपको ये भाई का राम से मिल जाएगी तो अब finally बात कर लेते हैं इसके down payment की तो अगर आप इसे 50,000 की down payment करके लेते हो और finance करवा रहे हो एक साल यानि 12 महीने के लिए तो आपकी जो EMI है वो बन जाती है 19,515 रुपे की जो कि हर महीने आपको पे करनी पड़ेगी आप इस भाई को 50,000 की down payment करके finance करवाते हो दो साल यानि 24 महीने के लिए तो आपकी जो EMI है पर मंत की वो बन जाती है 10,605 रुपे 10,605 रुपे की आपकी EMI बनेगी जो कि हर महीने आपको पे करनी पड़ेगी जितना जादा आप down payment करते हो उतनी कम आपकी EMI बनती चली जाती है आपकी जो EMI का प्लान होता है वो depend करता है आपके civil score प्लस आपके down payment पर civil score 750 प्लस रहेगा तो आपकी EMI लो हो जाती है down payment जादा करोगे तो भी आपकी EMI लो हो जाएगी तो दोनों ही चीज आपको यहाँ पे 100 प्लस रखनी पड़ेगी इस काड़ी को आप 3 साल यानि 36 महीने के लिए finance करवाते हो 50,000 की down payment देखे तो आपकी जो EMI है वो बनती है 7,679 रुपे के आपकी EMI बनेगी जोगे हर मईने आपको पेक करनी पड़ेगी तो आपकी जो EMI का प्लान है वो कुछ इस तरीके से रहने वाला है एक साल, दो साल या फिर तीन साल इसमें से कोई भी प्लान आप चूज कर सकते हो 50,000 की down payment के हिसाब से बाकी जितना जादा आप down payment करोगे उतनी कम आपकी EMI बनती चली जाएगी शोरूम के जो contact number है वो नीचे दे रखे हैं आप चाहो तो इस गाड़ी के बारे में और कुछ जाना चाहते हो या जादा down payment करके आपकी EMI क्या बनेगी उसके बारे में पता करना चाहते हो तो call कर लेना इसमें से किसी भी number पे आपको सारी detail आराम से मिल जाएगी बाकी गाड़ी के बारे में आपकी क्या रहा है comment कर के बता देना इसमें क्कौन सा गलर आपको अच्छा लगता है एक blue आता है एक black आता है और एक है आपके सामने orange गलर के साथ आपको यह गाड़ी मिलती है बाकी RC में आपको 200 पसंद है या 125 comment कर कर बता देना वेलप लगाओ तो शेयर कर देना वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलना क्योंकि ऐसे वीडियो में आपके लिए लाता रहता हूं तो गाइस लेते लिदा, मिलते हैं एक लिए वीडियो में, टेक केर, जेहन झाल झाल